केंद्र सरकार द्वारा लाए गए कृषि बिल के विरोध में एक तरफ जहां Delhi बॉर्डर पर किसानों ने ट्रैक्टर मार्च निकाला, वहीं Gaya जिले में जन अधिकार पार्टी के कार्यकर्ताओं ने भी कृषि बिल के विरोध में ट्रैक्टर मार्च निकाला है। यह ट्रैक्टर मार्च जिले के टिकारी अनुमंडल से निकलकर विभिन्न सड़क मार्गों से होते हुए Gaya शहर पहुंचकर समाप्त हुआ। ट्रैक्टर मार्च में शामिल कार्यकर्ता केंद्र सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी कर रहे थे। सैकड़ों की तादाद में निकाले गए ट्रैक्टर को लेकर सड़क पर एक अलग सा नजारा देखने को मिला। ट्रैक्टर मार्च में शामिल जन अधिकार पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता राजीव कुमार कन्हैया ने कहा कि जाप के राष्ट्रीय अध्यक्ष Pappuyadav के निर्देश पर पूरे प्रदेश में ट्रैक्टर मार्च निकाला जा रहा है। केंद्र सरकार जब तक तीनों कृषि बिल वापस नहीं लेती, तब तक हमारा आंदोलन जारी रहेगा। वहीं ट्रैक्टर मार्च में शामिल जन अधिकार पार्टी सुधीर कुमार वर्मा उर्फ विनोद मरांडी ने कहा, Tekari अनुमंडल से निकलकर अहियारपुर, गुरारू, Pariya बाजार होते हुए विभिन्न सड़क मार्गों से Gaya पहुंचा है। हम लोगों को यह बताना चाहते हैं कि आखिर इस कृषि बिल से किसानों को क्या फायदा या क्या नुकसान है। कृषि बिल सिर्फ पूंजीपतियों के हित में बनाया गया है। अंबानी जैसे बड़े पूंजीपतियों को किसानों के हाथों बेचा जा रहा है।
विरोध में पूरे Bihar प्रदेश के जिला मुख्यालयों पर आज जनाधिकार पार्टी ने ट्रैक्टर मार्च निकालने का काम किया है। इस ट्रैक्टर मार्च आज Gaya के आज Tekari से हम लोग Tekari अहियापुर होते गुरारू होते हम लोग जिला Gaya मुख्यालय तक जाएंगे। मित्रों, मैं बताना चाहता हूं आपके माध्यम से, इस ट्रैक्टर मार्च के माध्यम से, कि जिस तरह से केंद्र सरकार ने किसान विरोधी कानून को लाया, किसान विरोधी कानून को अपनाने का काम कर रही है, उसके विरोध में लगातार जनाधिकार पार्टी पूरे प्रदेश में आंदोलन चलाने का काम कर रही है। मित्रों, दो दिन पूर्व हमने राजभवन मार्च के माध्यम से राज्यपाल महा, महामहिम राज्यपाल महोदय को ज्ञापन सौंपने का काम किया था। और मित्रों, आज ट्रैक्टर मार्च के माध्यम से आज किसान मजदूर ट्रैक्टर मार्च के आयोजन के अवसर पर हम अब कहना चाहेंगे कि हमारे नेता आदरणीय Pappuyadav ने आह्वान किया है कि जब तक किसान सड़क पर रहेंगे तब तक जनाधिकार पार्टी चुप बैठने वाला नहीं है। पूरे प्रदेश में, पूरे देश में जनाधिकार पार्टी इस किसान के काला कानून को लेकर आंदोलन चलाने का काम करेगी। मित्रों, और हमारे बीच हमारे युवा शक्ति के जिला अध्यक्ष आदरणीय ओम यादव जी हैं, हमारे जिला के अध्यक्ष आदरणीय विनोद कुमार मरांडी जी हैं, तमाम अविनाश जी हैं, तमाम नेता, हमारे जनाधिकार पार्टी के वरीय उपाध्यक्ष आदरणीय गोपाल यादव जी उपस्थित हैं, तमाम लोग उपस्थित हैं। और तमाम लोगों ने संकल्प लिया है कि आदरणीय Pappuyadav के नेतृत्व में हम किसानों की लड़ाई लड़ेंगे और उनका जो काला कानून है उसको वापस लेने की मांग करते हैं और किसानों को और किसानों को उद्योग का दर्जा दिया जाए और स्वामीनाथन आयोग का जो स्वामीनाथन आयोग का जो रिपोर्ट है उसको अविलंब केंद्र सरकार लागू करे, नहीं तो जुझारू रूप से जन अधिकार पार्टी आंदोलन चलाने का काम करेंगे।
Pappuyadav जिंदाबाद, वीर कन्हैया जिंदाबाद।
मित्रों, अब लगातार हम लोग Tekari से चले हैं।
कितने ट्रैक्टर से जा रहे हैं सर?
Tekari, गुरारू, Pariya होते हम लोग Gaya जिला मुख्यालय तक पहुंचेंगे और इस और लगातार हम लोग चल रहे हैं। लमसम सौ गाड़ियां हमारे साथ चल रही है और आगे Pariya से भी हमारे साथ लोग होंगे। और इस तमाम किसान मजदूर आज ट्रैक्टर मार्च में जुटे हुए हैं और सब लोगों ने संकल्प लिया है कि जो काला कानून जो केंद्र सरकार ने लाया है उसको विलंब वापस ले, नहीं तो हम लोग पूरे Bihar में पूरे किसान मजदूर, पूरे Bihar के किसान मजदूर पूरे Bihar में जुझारू।
ये भी कहना चाहता हूं कि पप्पू जी जिस लॉकडाउन में गरीबों के मदद किए थे, बाढ़ में मदद किए थे, लेकिन आज जो है उसका जो भी चुनाव हुआ उस पर हम लोग कबूल कर कर और फिर हम लोग संघर्ष जारी रखे हुए हैं। लेकिन हमारे जो कोई और नेता हैं सत्ता में बैठकर जो मलाई खाने वाले हैं, आदरणीय हमारे नीतीश जी, हमारे सुशील मोदी जी, प्रधानमंत्री Narendramodi जी, राजनाथ सिंह जी, अमित शाह, ये सब क्या हैं? ये सब मिलकर जो है कि देश को बेचना चाहते हैं और कहते हैं कि राजनीति वाले राजनीति कर रहे हैं। हम लोग राजनीति नहीं कर रहे हैं। हम लोग कोई कानून वापस ले लें, उनको लगता है कि राजनीति कर रहे हैं तो कानून वापस ले लें, क्या दिक्कत है? आज Delhi में देखिए आंसू गैस छोड़ा जा रहा है, आप लोग से छिपा हुआ नहीं है। वहां भी आंसू गैस गोले दागे जा रहे हैं, सब कुछ हो रहे हैं, पानी के बौछारे मारे जा रहे हैं, भगाए जा रहे हैं। ये क्या है भाई? वो भी तो एक समाज का जो है कि हमारे समाज का ही तो अंग है ना, वो भी तो जो है जनता है ना, है, वो भी किसान है। आज ये पूछ लीजिए जितने भी ट्रैक्टर हैं, कोई मेरे भाड़े का ट्रैक्टर नहीं है, एक भी भाड़े का ट्रैक्टर नहीं है। सब अपने दिलों से आए हैं साथ देने के लिए। अगर इनमें जुनून और हौसला नहीं होता तो ये आज साथ नहीं होता। इसलिए बस।